Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम कर रहे हैं एट्थ क्लास को और आज हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर एट, जनजागरण एवं सामाजिक सुधार हेतु राजकीय प्रयास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर। हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है। लोकतंत्र में सरकार अपने नागरिकों के लिए प्रत्येक स्तर पर लोक कल्याणकारी पहल करती है। हमारा संविधान सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्तर पर लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना पर जोर देता है। हमारी सरकार ने सामाजिक समरसता, राजनीति व आर्थिक समानता हेतु कई जन कल्याणकारी कानून बनाए हैं, जिनका अध्ययन हम इस अध्याय में करने वाले हैं। ठीक है, तो हमारी जो सरकार है तो उसने बहुत सारे लोक कल्याणकारी कार्य किए हैं, तो उनको ही आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। सबसे पहले है भूदान आंदोलन एवं भूमि सुधार। प्राचीन काल से चली आ रही जमींदारी प्रथा के कारण भूमि स्वामित्व की विषमता एक विकराल समस्या के रूप में उभर कर आई है। आजादी के बाद सरकार ने कानून बनाकर जमींदारी प्रथा को समाप्त कर दिया था, लेकिन कानूनों की आड़ में जमींदारों ने किसानों के पास उपजाऊ जमीन का हक होने से रोक दिया था। तो ये हमने पढ़ा था सिक्स क्लास में ही कि क्या होता था जमींदारी प्रथा में, जो जमींदार होता था वह किसानों की भूमि पर जबरन जो है उनसे खेती करवा के और उसका अधिक जो अनाज होता था तो उसे अपने पास रखता था और उसे कुछ भाग ही किसानों को देता था, जिससे कि किसानों का क्या होता था, उनका हक जो है वह मारा जाता था। तो जमीनी स्वामित्व की विषमताओं के कारण देश में कई जगह हिंसा की घटनाएँ होने लगी। तो एक सीमा के बाद किसान जो है वह अपने हक की डिमांड करने लगा और इस वजह से हिंसा जैसी घटनाएँ जो है वह होने लगी थी। उसी समय विनोबा भावे ने 18 अप्रैल 1951 को तेलंगाना के एक छोटे से गाँव में तिरुचपल्ली में एक जमीन का टुकड़ा दान में देकर भूदान आंदोलन की शुरुआत की। ठीक है, ये लाइन आप याद रखें कि सबसे पहले भूदान आंदोलन की शुरुआत करने वाले कौन थे, विनोबा भावे। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य जमीनी स्वामित्व की विषमता को दूर करना था। विनोबा भावे ने भूस्वामियों से उनकी कुल जमीन का छठा हिस्सा दान में देने की अपील की, तो ताकि सभी किसानों के पास जो है वह खुद की भूमि रह सके। तो इन्होंने, विनोबा भावे ने सबसे पहले पहल की, खुद ही एक जमीन का टुकड़ा जो है वो दान में किया था और सभी भूस्वामियों से ये अपील की कि वो खुद कुछ जो टुकड़ा है, हिस्सा जो है जमीन का, वो दान करें। पूरे देश में इस आंदोलन को जनता का समर्थन मिला। भूदान में प्राप्त जमीन का लगभग एक तिहाई भाग का उपयोग समाज के वंचित वर्ग और आदिवासी भूमिहीनों में बांटने में किया गया।
विनोबा भावे की अपील पर rajasthan के नागौर ज़िले में भूदान प्रारंभ किया गया। राज्य सरकार ने ग्राम दान अधिनियम 1971 पारित किया। तो यहाँ पर आपको दो पैराग्राफ में याद क्या रखना है कि सबसे पहले तेलंगाना में विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन प्रारंभ किया और rajasthan में नागौर ज़िले में भूदान आंदोलन सबसे पहले प्रारंभ किया गया। आज़ादी के समय rajasthan की लगभग पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या, आज़ादी के समय rajasthan की 75 प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी। राज्य का आधे से ज़्यादा भाग रेगिस्तानी था और सूखा था। तो जहाँ पश्चिमी साइड हम देखते हैं वो रेगिस्तानी है और सूखा है, यानी राज्य का आधे से ज़्यादा भाग कैसा है, जहाँ पर खेती नहीं की जा सकती। तो वर्तमान में विभिन्न नई औद्योगिक और आर्थिक शक्तियों के उदय व विकास के कारण राज्य की भूमि व कृषि पर निर्भरता कम हुई। तो जो कृषि पर निर्भरता थी उसे थोड़ा सा कम करने के लिए नई औद्योगिक और आर्थिक शक्तियों का उदय किया गया। फिर भी कृषि भूमि व किसान राज्य की प्राथमिकता में सर्वोपरि है, क्योंकि सबसे पहले जो किसान जो है वो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी किसको देता है, कृषि भूमि को देता है। क्योंकि ग्रा, जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पर यदि देखेंगे तो किसान जो है उसको आता ही क्या है, उसे कृषि करना ही आता है, तो वह यहाँ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कृषि को देगा। हालाँकि नई औद्योगिक आर्थिक शक्तियों का उदय किया गया था राज्य में ताकि कृषि पर पूरी तरीके से निर्भरता थोड़ी कम हो सके। राज्य सरकार ने भूमि विवादों में फंसी जनता को सस्ता, शीघ्र और सुलभ न्याय दिलाने के लिए राजस्व मंडल की स्थापना की। राज्य सरकार ने rajasthan काश्तकारी अधिनियम 1955 और rajasthan भू राजस्व अधिनियम 1956 लागू किया। राज्य सरकार भूमि की गुणवत्ता सुधारने और पैदावार बढ़ाने के लिए सिंचाई सुविधाओं, नवीन कृषि तकनीकों आदि सुविधाओं के विस्तार हेतु लगातार प्रयासरत है। हालाँकि सरकार जो है, राज्य सरकार भूमि की गुणवत्ता को सुधारने के लिए कई कार्य जो है वह कर रही है। तो यहाँ पर याद रखें, राजस्थानी काश्तकारी अधिनियम 1955 और राजस्थानी भू राजस्व अधिनियम 1956 जो है वह राज्य सरकार द्वारा लागू किया गया, ताकि भूमि विवादों में जो जनता फंसी हुई है उसे पूरी तरीके से जो है न्याय मिल सके। नेक्स्ट देखें, अस्पृश्यता उन्मूलन। अस्पृश्यता मतलब छुआछूत। आधुनिक भारत में राजा राम मोहन राय, ज्योतिबा फूले, रामास्वामी नायकर, महात्मा गांधी आदि ने जातिगत भेदभाव और असमानता को दूर करने का प्रयास किया। इसी तरह rajasthan में भी स्वतंत्रता से पूर्व दयानंद सरस्वती, गोविंद गुरु, मामा बालेश्वर, हरिभाऊ उपाध्याय आदि समाज सुधारकों के नामों का उल्लेख किया जा सकता है।
जिन्होंने सामाजिक भेदभाव को दूर करने हेतु प्रभावी प्रयास किए। हालाँकि ये चीज जो है वो अभी भी यदि हम गाँवों में देखें तो वहाँ अभी भी चल रही है। यदि कोई छोटी जात का है तो क्या करते हैं कि एक जो नल है वहाँ पर पानी भरने के लिए उसे इजाजत नहीं देते हैं या उसे सबसे पीछे रखते हैं। यदि उन्हें कोई देख भी लेता है उस जगह पर तो उसे वहाँ से हटा दिया जाता है, उसका तिरस्कार किया जाता है। तो ये जो जातिगत भेदभाव है, असमानताएँ हैं, इनको दूर करने के लिए बहुत लोगों ने प्रयास किया, जिसमें rajasthan में यदि हम देखें तो दयानंद सरस्वती हैं, गोविंद गुरु हैं, मामा बालेश्वर हैं, हरिभाऊ उपाध्याय हैं। इन्होंने काफी काम किए हैं भेदभाव को दूर करने के लिए और असमानता को दूर करने के लिए। समानता जो है लोकतंत्र का आधार है। भारत के प्रत्येक नागरिक को कानून के समक्ष समान माना गया है और सभी को कानून का समान संरक्षण प्राप्त है। अर्थात संविधान के अनुसार राज्य किसी भी व्यक्ति से, देखिए, धर्म, नस्ल, जाति, वर्ण, लिंग या जन्म, ठीक है, ये पाँच शब्द याद रखें। तो संविधान के अनुसार इन पाँचों के आधार पर किसी से भी भेदभाव नहीं करेगा। संविधान के अनुच्छेद सत्रह में छुआछूत या अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। यदि कोई इस तरीके का कार्य करता हुआ पाया जाता है तो उसे सरकार की ओर से जो है, संविधान की ओर से जो है वो दंड देने का प्रावधान है। सभी लोग जो हैं समान है, संविधान की दृष्टि से भी और कानून की दृष्टि से भी। अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए भारत सरकार ने नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 लागू किया, क्योंकि जो नागरिक हैं उनका एक अधिकार होता है कि उन्हें हर जगह जो है वो समानता मिले, कहीं भी वो जाए उसे इस तरीके से उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाए। तो इसके लिए इसे जड़ से उखाड़ने के लिए सरकार ने नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 लागू किया। rajasthan सरकार ने भी अस्पृश्यता अधिनियम 1955 को अपने यहाँ प्रभावशाली रूप से लागू किया। इसी तहत rajasthan सरकार में केंद्र सरकार द्वारा अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निरोधक कानून उन्नीस सौ नवासी को भी सख्ती से लागू किया गया, जिसमें दलितों के आर्थिक अधिकारों के संरक्षण, विशेषकर उनकी जमीन पर अतिक्रमण करने वाले तथा उच्च वर्ग के लोगों द्वारा निजी जमीन से बेदखल करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई का प्रावधान है। ठीक है, तो जो जो दलित वर्ग है इनको जमीन के लिए जो परेशान करते हैं, उन्हें उनकी उच्च उन्हें उनकी जो जमीन होती है उनसे बेदखल कर दिया जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए कार्रवाई जो है वह राज्य सरकार ने संविधान में केंद्र सरकार ने भी यहाँ पर लागू की है।
वर्तमान में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग मुख्यतः शिक्षा, सामाजिक आर्थिक विकास, अनुसूचित जाति, जनजाति, आर्थिक पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग, महिलाओं, बच्चों आदि के कल्याण के लिए कार्य करता है। नेक्स्ट देखिए, महिला शिक्षा एवं महिला सशक्तिकरण। तो यहाँ तो आप लोग चैप्टर जो है वह बिल्कुल पढ़ते जाइए और जो भी इम्पोर्टेंट चीज होंगी वो हम क्वेश्चन आंसर के माध्यम से करेंगे। यहाँ केवल समझने वाली ही बात है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि आप किसी भी राष्ट्र में महिलाओं की स्थिति को देखकर उस राष्ट्र की हालत बता सकते हो। ठीक है, महिलाओं की स्थिति देख लो, उससे पता लग जाएगा कि उस राज्य की, उस राष्ट्र की स्थिति कैसी है। कौन कह रहे हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू। Rajasthan के संदर्भ में पंडित नेहरू का ये कथन बहुत ही प्रासंगिक हो जाता है। यहाँ के इतिहास में कई वीर महिलाओं की गाथाएँ देखने को मिलती हैं। फिर भी Rajasthan के समाज में पितृसत्तात्मक मानसिकता, व्यवहार, रूढ़िगत मान्यताओं के चलते महिलाओं की स्थिति बहुत ही विचारणीय रही है। ये तो हम देखते हैं कि यदि पूरे देश को देखा जाए तो Rajasthan में ये स्थिति बहुत विकट रूप है। यहाँ पर मानसिकता ऐसी है कि घर का यहाँ पर पितृसत्तात्मक जो है स्थिति अभी भी बनी हुई है, यानी कि वहाँ पर जो जेंट्स है, जो पुरुष है, उसी की चलेगी। ठीक है, तो यहाँ उसका व्यवहार है, रूढ़िगत मान्यताएँ जो हैं, इस वजह से महिलाओं की स्थिति जो है वह अच्छी नहीं है। लिंगानुपात, साक्षरता, स्वास्थ्य, रोजगार, इन सभी को यदि देखें तो यहाँ महिलाओं की स्थिति जो है इन चारों में बिल्कुल अच्छी दिखाई नहीं देती है। साक्षरता में भी पीछे है महिला, स्वास्थ्य में भी पीछे ही है और रोजगार के जो साधन होते हैं वहाँ पुरुष आगे मिलेंगे, महिलाएँ पीछे मिलेंगी। इसलिए महिलाओं की स्थिति को सुधारना हमारी सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती है। स्वतंत्रता के समय देश में महिला साक्षरता दर बहुत कम थी। स्वतंत्रता के बाद से ही विभिन्न प्रोत्साहन योजनाओं के माध्यम से महिला शिक्षा को बढ़ावा दिया गया है। हालाँकि महिला शिक्षा को बढ़ावा तो दिया गया है और उसी के परिणाम स्वरूप जनगणना 2011 के अकॉर्डिंग देखें तो Rajasthan में महिला साक्षरता दर बावन दशमलव एक दो प्रतिशत है और जबकि उन्नीस सौ इक्यावन के आंकड़ों में यदि देखें तो केवल दो दशमलव पाँच एक प्रतिशत थी। ठीक है, तो देखिए वृद्धि तो हुई है लेकिन फिर भी इतनी अधिक नहीं है। नेक्स्ट देखिए, महिलाओं का विकास और सशक्तिकरण राज्य सरकार की प्राथमिकता में रहे हैं। सामाजिक और आर्थिक विकास की सभी धाराओं में महिलाओं की भूमिका को प्रोत्साहित करने के प्रयास सरकार द्वारा जो है वो निरंतर किए जा रहे हैं। सरकार तो देखिए पता नहीं कौन-कौन से कार्य जो है वह कर रही है और उसमें प्रयास भी कर रही है, लेकिन आम जनता तक, चाहे वो महिला हो, पुरुष हो, कोई भी कमजोर वर्ग हो, वहाँ तक कितना पहुँच पाती है, ये तो हम सभी जानते हैं। महिला सशक्तिकरण के लिए राज्य सरकार के प्रमुख प्रयास कौन कौन से प्रयास जो हैं वो किए गए हैं? क्या केवल ये किताबों में ही है? वाकई में ये जो है लागू हो भी रहे हैं या नहीं? तो राज्य महिला आयोग, तो हमें तो एग्ज़ाम जो है वह क्लियर करना है, उसके अकॉर्डिंग हमें केवल जो लिखा गया है उसी पर गौर करना है, वही चीजें जो है वो समझनी है, लर्न करनी है। राज्य सरकार ने 15 मई उन्नीस सौ नवासी को rajasthan राज्य महिला आयोग का गठन किया। यह महिलाओं के प्रति अनुचित व्यवहार की जाँच करेगा, राज्य लोक सेवाओं में महिलाओं के प्रति जो भेदभाव है उनको दूर करेगा तथा महिलाओं की दशा में सुधार की दृष्टि से प्रभावी कदम उठाता है। कौन? राज्य महिला आयोग। आयोग जनता से सीधी सुनवाई, जनसंवाद, शिकायत, समाचार पत्रों में प्रकाशित समाचारों पर संज्ञान के आधार पर कार्रवाई करता है। राज्य महिला आयोग में एक अध्यक्ष हैं, तीन सदस्य होते हैं। अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। ठीक है, यहाँ बस ये याद रखिए, राज्य महिला आयोग जो है वो महिलाओं के लिए कार्य करेगा। इसमें एक अध्यक्ष है, तीन सदस्य हैं, इसका कार्यकाल जो है वो तीन वर्ष का होता है और इसे, इसका जो गठन है वह पंद्रह मई उन्नीस सौ नवासी को किया गया। महिला स्वयं सहायता समूह कार्यक्रम महिलाओं को रोजगार देने एवं आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने के लिए ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसमें 10 से 20 महिलाएँ स्वयं अपने निर्णय लेकर एक समूह बनाती हैं, अपनी छोटी छोटी बचत के माध्यम से स्वावलंबन की प्रवृत्तियाँ विकसित करती हैं और स्वरोजगार की राह पर आगे बढ़ती हैं। इन समूहों द्वारा निर्मित उत्पादों की बिक्री के लिए सरकार अवसर उपलब्ध कराती है। तो यहाँ पर 10 से 20 महिलाएँ जो हैं वह एकजुट होकर जो है एक जो है समूह बनाती हैं और जिनके पास रोजगार नहीं है, जो महिलाएँ बहुत ज़्यादा वीक हैं, उनको यहाँ पर शामिल करती हैं, कार्य किया जाता है जिससे रोजगार आगे बढ़ता है, उन महिलाओं को काम मिलता है और फिर जो भी वस्तुओं का उत्पादन होता है उसकी बिक्री के लिए वो सरकार से हेल्प मांगती हैं, ठीक है, और सरकार जो है वह उनकी सहायता करती है। तो यह महिला स्वयं सहायता समूह कार्यक्रम जो है यह भी चलाया जा रहा है महिलाओं के हित के लिए। महिला घरेलू हिंसा निरोधक अधिनियम 2005 इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि महिला घरेलू हिंसा अधिनियम जो है वो कब पारित किया गया? 2005 में। महिलाओं को घरेलू हिंसा से संरक्षण देने और तुरंत राहत देने के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा यह अधिनियम लागू किया गया है।
तो यहाँ पर सरकार ने तो ये लागू कर दिया है, लेकिन महिलाएँ जो होती हैं वो खुद ही घरेलू हिंसा का शिकार होती हैं और वह उस चीज को बाहर जो है नहीं जाहिर करना चाहती हैं। तो इसके लिए सारा कुछ डिपेंड होता है उस महिला के ऊपर जो भी अत्याचार सहन कर रही है, जो भी घरेलू हिंसा का शिकार हो रही है। तो यदि वह ही आगे जाकर जो है खुद प्रयास नहीं करेगी तो कोई भी चीज जो है वो सफल नहीं हो सकती है। तो इसके लिए जरूरी होता है उस महिला का ही आगे आना। इस अधिनियम में घरेलू हिंसा को व्यापक रूप से परिभाषित किया गया है। rajasthan में इस अधिनियम के तहत महिला एवं बाल विकास विभाग के सभी उपनिदेशकों, बाल विकास परियोजना अधिकारियों और प्रचेताओं को संरक्षण अधिकारी नियुक्त किया गया है। राज्य के सभी अस्पतालों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों को चिकित्सा सुविधा के रूप में अधिकृत किया गया है। तो कई जो हमने देखा था चिकित्सा सुविधाएँ जो है, कई योजनाएँ सरकार ने चलाई हैं जो हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ी थी। राजीव गांधी किशोरी सशक्तिकरण योजना सबला। इस योजना के अंतर्गत किशोरियों के पोषण और स्वास्थ्य स्तर को सुधारने, साक्षरता, कौशल विकास तथा सामाजिक मुद्दों पर बेहतर समझ विकसित करने का प्रयास किया जाता है। यह योजना 11 से 18 वर्ष की विद्यालय न जाने वाली और बीच में विद्यालय छोड़ देने वाली किशोर बालिकाओं के लिए संचालित की जा रही है। राजीव गांधी किशोरी सशक्तिकरण योजना। नेक्स्ट देखिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो देखिए हम लोगों ने ये लाइन जो है वो पढ़ी भी थी, लास्ट वीडियो में हमने देखी थी कि योजना के अंतर्गत चलाया गया है, बेटी को बचाना है और बेटी को पढ़ाना है, ठीक है। तो वो कौन सी योजना थी ये आपको बताना है, किस योजना के अंतर्गत ये आएगा ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की शुरुआत वर्ष 2015 में देश भर में घटते बाल लिंगानुपात को ध्यान में रखकर की गई है। यह महिला और बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय, मानव संसाधन मंत्रालय की संयुक्त पहल है। तो ये जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं इसमें फैक्ट तो कम है, बस समझने वाली ही बात है। जो भी हम आसपास देखते हैं या पहले से चली आ रही है, जो भी चीजें गाँव में हम देखते हैं, तो उन चीजों को देखते हुए सरकार द्वारा जो पहल की गई है, जो भी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, इनको हम पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर समझने वाली ही बात है, लर्न करने वाली बात कम है। इसके तहत कन्या भ्रूण हत्या रोकना, यानी कि जो महिला के गर्भ में जो भी बच्चा है तो वो पहले से ही पता कर लेना कि ये कन्या है या लड़का है या लड़की है। तो यदि लड़की है तो उसको वहीं पर समाप्त कर देना। तो ये रोकना इसका उद्देश्य है। विद्यालयों में लड़कियों की संख्या को बढ़ाना, विद्यालय छोड़ने वालों की संख्या को कम करना, शिक्षा के अधिकार के नियमों को लागू करने और लड़कियों के लिए शौचालय के निर्माण में वृद्धि करने जैसे उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं। महिला सशक्तिकरण के लिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण कानून भी विद्यमान हैं। कौन-कौन से हैं, इन तीन पॉइंट को आप याद रखेंगे, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। हिंदू उत्तराधिकार, दत्तक ग्रहण एवं संरक्षण अधिनियम 1956 में और इसका संशोधन 2005 में आया। दहेज निषेध अधिनियम 1961 में पारित हुआ। बाल विवाह निषेध अधिनियम 1925 में, इसका संशोधन देखिए 1986 में हुआ और उसके बाद 2006 में। तो आप आंसर क्या करोगे यदि एग्जाम में आ जाएगा तो बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 करोगे, ठीक है। उसके बाद देखिए गतिविधि बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार की प्रमुख योजनाओं की सूची बनाइए। तो बिल्कुल लास्ट वीडियो जो था, लास्ट जो चैप्टर था, उसमें वो योजनाएं जो हैं वो एक बॉक्स में दी गई थी, ठीक है। तो ये जो एट्थ क्लास के बच्चे हैं उनको जो अध्यापक है वो बता रही है कि वो सूची जो है वो बनाएं। तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे और इसके बाद जो है कल हम मतदान प्रक्रिया यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो जो भी पढ़ाया है उसको एक बार आप जरूर देखा करिए, जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आ सकें और बाकी जो चीज़ें रह जाती हैं, जो समझ में नहीं आती हैं, वो हम क्वेश्चन आंसर के माध्यम से पूरा करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.